यहाँ तक हमने पिछले वीडियो में कंप्लीट कर लिया था। यथा भारतस्य प्रथमः राष्ट्रपतिः डॉक्टर राजेंद्र प्रसादः कथितवान् यत् संस्कृतसाहित्यस्य या संस्कृतसाहित्यं न केवलं भारतस्य कृते अपितु मानवजातेः कृते अमूल्यधनम् अस्ति। मतलब इन्होंने जो कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं, इन्होंने कहा था कि संस्कृत साहित्य न केवल भारत के लिए अपितु यह मानव जाति के लिए अमूल्य धन है। यहाँ तक हो गया था, इसके बाद अपन को करना है। चलें देखते हैं पंकज बोलता है, क्या बोलता है? आचार्य अन्य धर्मावलंबिनः धर्मावलंबिनः अपि संस्कृतस्य प्रशंसा प्रशंसकाः खलु। देखते हैं पंकज क्या बोलता है। आचार्य आचार्य मतलब गुरुजी, अन्य धर्मावलंबिनः अन्य धर्मों को मानने वाले भी अन्य धर्मा धर्मावलंबी या फिर अन्य मता अन्य मतावलंबी भी कह सकते हैं, अन्य धर्मों को मानने वाले अपि भी संस्कृतस्य संस्कृत के प्रशंसकाः प्रशंसक खलु, प्रशंसकाः खलु क्या प्रशंसक हैं? क्या अन्य धर्म को मानने वाले भी संस्कृत के प्रशंसक हैं? आचार्य आम हाँ, प्रसिद्धः प्रसिद्ध मुस्लिम विचारकः मुस्लिम विचारक बकरुद्दीन तैयब महोदय, बकरुद्दीन तैयब महोदय जो हैं उक्तवान यत, उक्तवान मतलब कहते हैं, यत मतलब की कहते हैं, क्या कहते हैं? मम मते प्रत्येक प्रत्येकम अपि हिंदू मुस्लिम भारतीयो वा संस्कृतज्ञो भवेदिति। क्या कहते हैं? मम मते मेरे मत में, मेरे अनुसार, प्रत्येक अपि प्रत्येक भी, या तो हिंदू हो या मुस्लिम मुसलमान हो, भारतीयो वा भारतीयो वा भारतीय हो, कोई भी भारतीय हो, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोई भी हो, भारतीय हो या फिर प्रत्येक भारतीय को संस्कृतज्ञो भवेत् इति संस्कृत का ज्ञाता होना चाहिए, संस्कृत को जानने वाला होना चाहिए, कोई भी हो, भारतीय हो, बस भारत का नागरिक हो, उसे संस्कृत का जानने वाला होना चाहिए, क्योंकि भारतीय संस्कृति की पहचान कराने वाली संस्कृत भाषा सबसे प्राचीन भाषा कही गई है। आगे, अन्यच्च प्रसिद्धः न्यायवेत्ता मोहम्मद अली छागला उक्तवान यत्, अन्यच्च और अन्य प्रसिद्ध न्यायवेत्ता न्याय को जानने वाले मोहम्मद अली छागला महोदय जी जो हैं उक्तवान कहते हैं कि मम इच्छा, यहाँ दो शब्द हैं, एक तो मम है और दूसरा इच्छा। मम इच्छा मतलब मेरी इच्छा यत की मेरी इच्छा है कि मातृभाषया, मातृभाषा के <clears throat> देखिए यहाँ पर अन्य कथन जो कि यहाँ पर बताए जा रहे हैं और किन किन के कथन हैं तो मातृभाषा के सह साथ संस्कृत शिक्षा अनिवार्या भवेत। संस्कृत शिक्षा भी अनिवार्य होनी चाहिए। मेरी इच्छा यह है कि संस्कृत भाषा के साथ, मातृभाषा के साथ, मातृभाषया सह संस्कृत शिक्षा अपि अनिवार्य भवेत, अनिवार्य होना चाहिए। संस्कृत भाषा प्राचीना प्राचीनार्वाचीन योर मध्य सेतुरस्ति। क्या कहा? अलग अलग इसको देखना बहुत बढ़िया तरीके से। प्राचीन, दूसरा अर्वाचीन, योह और मध्य। क्या निकलेगा? पहला प्राचीन, दूसरा अर्वाचीन, तीसरा योह और चौथा मध्य। इसके बाद में है पांचवा सेतु, छठवा अस्तु, छठवा अस्तु और सातवां इति। इतने शब्द निकलेंगे। अर्थ क्या होगा? संस्कृत भाषा प्राचीन, अर्वाचीन, अर्वाचीन मतलब पुराने, इन दोनों के मध्य मतलब बीच में, सेतुरस्तिथि सेतु के समान है, मतलब पुराने और बीच में, जो पुराने और नए के बीच में सेतु के समान है, पुल के समान है। मतलब संस्कृत भाषा जो है वह बहुत बढ़िया भाषा है, बहुत श्रेष्ठ भाषा है, देववाणी है। इसको हमें जानने का प्रयास अवश्य करना चाहिए और यह बीच की दीवारों को खत्म करने वाली भाषा है। और यहाँ ये कहा गया है कि संस्कृत पुराने और नए के बीच पुल का कार्य करती है, पुल है। आगे देखते हैं। सलीम कहता है, आचार्य, यहाँ फिर से वही चिन्ह है संबोधन वाला, आचार्य संस्कृत विषये भारतीयानां मंतव्यम अवगतम। आचार्य गुरुजी, संस्कृत विषय, संस्कृत के विषय में भारतीयानाम भारतीयों के मंतव्यम, मंतव्य मतलब उनका कथन या उन्होंने जो कहा है उनके विचार, अवगतम आ गए। उनके विचार तो हमने अब समझ लिए, जो भी भारतीय थे विद्वान उनके मत हमने समझ लिए। लेकिन अधुना वैदेशिका नाम विषयेपि ज्ञातुमिच्छामि। अधुना आज, अब वैदेशिका नाम जो विदेशी विद्वान हैं उनके विषय में अपि, विषय विषये अपि उनके विषय में भी ज्ञातुम इच्छामि जानने की इच्छा करता हूँ। क्या कह रहा है वो कि अभी तक तो हमने जो जाने वो केवल भारतीय वैज्ञानिक मतलब भारतीय आचार्यों के या फिर भारतीय जो भी ये मान के चलें महापुरुष थे, तो भारतीयों के विषय में जाना, भारतीय मंतव्यों को जाना। लेकिन अब वैदेशिका नाम विषयेपि ज्ञातुम इच्छामि, और विदेशियों के बारे में भी अब हम जानना चाहते हैं, विदेशी लोगों का भारत की जो भाषा है देववाणी संस्कृत, इसके बारे में क्या कहना है।
देखते हैं। आचार्य, अब यहाँ आचार्य जो हैं वो कहते हैं, साधुक्तम त्वया, साधु उक्तम, दो शब्द हैं यहाँ पर, एक तो साधु और दूसरा उक्तम। तो ये यहाँ संधि हो जाएगी साधुक्तम। साधु उक्तम, साधु कहते हैं त्वया। <clears throat> ध्यान से क्या हो जाएगा? साधु उक्तम, जो कि अब यहाँ एक मिनट, पुनः एक बार <clears throat> पुनः एक बार देख लेते हैं। आचार्य आचार्य कह रहे हैं, साधु उक्तम। साधु उक्तम मतलब साधु का अर्थ यहाँ सा, साधु महात्मा से नहीं लेना है। यहाँ साधु मतलब समीचीन आएगा। साधु मतलब ठीक है, बढ़िया है, समीचीन, ये आएगा साधु मतलब। एक फीडबैक देना यहाँ पर कह रहे हैं। तो साधु उक्तम दो शब्द, साधु मतलब बहुत बढ़िया, उक्तम मतलब कहा है, त्वया मतलब तुम्हारे द्वारा, जो तुम्हारे द्वारा कहा गया है ये बहुत बढ़िया है, तुमने बहुत सुंदर कहा है। मतलब अब इनके बारे में भी विचार करेंगे, अब विदेशी जो विद्वान हैं उनके बारे में भी अपन पढ़ेंगे, ये कहने का यहाँ मतलब है उसका। देखते हैं। इदानीमहं वैदेशिक विदुषां संस्कृत विषयकम मंतव्यम बोधयामि। अब देखें आचार्य कह रहे हैं कि इदानीम अहम, इदानीम मतलब इस प्रकार, अहम मतलब मैं, वैदेशिक विदुषाम, वैदेशिक मतलब विदेशी, विदुषाम मतलब विद्वानों को, तो इस प्रकार मैं अब विदेशी विद्वानों के विषय में क्या करूँगा, बताऊंगा, ये ये कहने वाले हैं। अब हम विदेशी विद्वानों के विषय में ध्यान से, विदेशी विदुषाम संस्कृत विषयकम, एक एक शब्द पहले देख लेते हैं। इदानीम अहम, इस प्रकार अब मैं वैदेशिक विदुषाम, विदेशी विद्वानों के बारे में या फिर विदेशी विद्वानों के संस्कृत विषयकम, संस्कृत विषय में मंतव्यम, मंतव्यम मतलब विचार, बोधयामि मतलब कहूँगा। अब मैं आप सभी को विदेशी विद्वानों के द्वारा जो कहा गया है संस्कृत के विषय में उसको यहाँ पर कहूँगा इस प्रकार से। और यहाँ जो मैंने पहले बताया था साधुक्तम त्वया, साधुक्तम, साधुक्तम त्वया मतलब ठीक कहा गया तुम्हारे द्वारा या फिर तुम्हारे द्वारा सही कहा गया, ये है। चलें आगे चलते हैं। अब यहाँ पर एक जो नाम है ये will Durant, will Durant नाम के एक विद्वान हैं। देखते हैं, will Durant विख्यातः, विख्यातः मतलब प्रसिद्ध, पाश्चात्य समीक्षकः, पाश्चात्य समीक्षक हैं कोई, पाश्चात्य विद्वान है कोई, समीक्षक हैं। उक्तवान, उक्तवान मतलब कहते हैं, यत मतलब की, अब कोई पाश्चात्य विद्वान है will Durant, वह कहते हैं भारतम अस्माकं जातेः जन्मभूमि। क्या कहा? बहुत बड़ी बड़ी बात कर रहे हैं यहाँ पर, ध्यान से सुनना आप लोग। उक्तवान कहते हैं, यत की भारतम भारत अस्माकम हमारी जाते जाति के लिए, जो भारत है वह हमारी जाति के लिए कैसी है? जन्मभूमि जन्मभूमि है। और तथा संस्कृतम संस्कृत यूर, यूरोपीय भाषाणाम जननी अस्ति, जो यूरोपीय भाषाएँ हैं उनकी जननी है संस्कृत। भारत तो हमारी जन्मभूमि है और जो भाषा है वो कैसी है? यूरोपीय भाषाओं की जननी है। संस्कृतमेव अस्माकं दर्शनस्य जननी, संस्कृत ही हमारे, अस्माकं हमारे दर्शनस्य दर्शन की जननी मतलब माता है। क्या कहेंगे? जो संस्कृत भाषा है वह हमारे दर्शन की भी माता है। अरब प्रदेशात प्राप्तस्य गणितस्य जननी। अरब देशात, अरब देश से, ध्यान से यहाँ पर, अरब देश से प्राप्तस्य, प्राप्त की गई, अरब देश से प्राप्त की गई जननी, जननी है, अरब देश से प्राप्त की गई जननी है। आगे क्या कहा? अरब, ए, एक मिनट थोड़ा सा फिर से देख लें एक बार। अरब देशात प्राप्तस्य गणितस्य जननी, मतलब अरब देश से प्राप्त जो गणित है उसकी जननी है, ये कहा यहाँ पर। आगे, ईसाई धर्मे बौद्ध धर्मे च समाहितानाम आदर्शानाम जननी। ईसाई धर्म में, ईसाई धर्म में समाहितानाम समाहित, बौद्ध धर्म च बौद्ध धर्म और देखें ईसाई धर्म और बौद्ध धर्म में जो समाहित, समाहित है आदर्शानाम, जो आदर्श समाहित हैं उनकी जननी है। यहाँ शब्द अलग-अलग करके पढ़ाता हूँ तो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है, ध्यान से, इसलिए अलग-अलग पहले एक बार देख लेंगे, फिर पूरा कंप्लीट बाद में करूँ, करूँगा, जिससे एक बार फिर आपको पूरा सेंटेंस समझ में आ जाए। देखें, ईसाई धर्म में बौद्ध धर्म में च, ईसाई धर्म और बौद्ध धर्म में समाहिता नाम समाहित, आदर्शा नाम आदर्शों की जननी मतलब जननी है। तो ईसाई धर्म और बौद्ध धर्म में जो समाहित आदर्श हैं उनकी जननी है। ग्रामीण समुदायेन स्वायत्त शासनस्य तथा गणतंत्रस्य जननी। क्या कहा? ग्रामी ग्रामीण समुदायेन, ग्रामीण समुदाय की स्वायत्त शासनस्य, स्वायत्त शासन की, तथा तथा गणतंत्रस्य गणतंत्र की जननी मतलब माता है। क्या क्या की माता है? ध्यान से देखें। ग्रामीण समुदाय ग्रामीण समुदाय की और स्वायत्त शासन स्वायत्त शासन की और गणतंत्र की जननी है। एवं प्रकारेण भारत माता नाना विध रूपेषु अस्माकं सर्वेषां जननी अस्ति। एवं प्रकारेण इस प्रकार से भारत माता भारत माता, संस्कृत में भी भारत माता और हिंदी में भी बोलेंगे, नाना विध रूपेण, नाना मतलब अनेक प्रकार से, विध मतलब भेद से और रूपेण मतलब रूप से, अस्माकम मतलब हमारी, सर्वेषां मतलब सभी की, जननी मतलब माता, अस्ति मतलब है। क्या हो जाएगा? तो इस प्रकार जो भारत माता विभिन्न रूपों में हमारी सभी की, हम सभी की माता है, ये हो जाएगा इसका। आगे। अब यहाँ पर कोई बच्चा बैठा था, जॉन जॉन नाम से था वहीं क्लास में, क्योंकि सभी लोग एक साथ पढ़ाई करते हैं बच्चे, किसी भी धर्म को मानने वाले हों, जॉन बैठा था। जॉन बोलता है, वैदेशिकेषु वैदेशिकेषु मैक्स मूलर महोदयः विख्यातः, तेन किमुक्तम। वैदेशिकेषु विदेशी विद्वानों में मैक्स मूलर नाम के व्यक्ति थे, मैक्स मूलर महोदय हैं, जो कि उन्होंने क्या कहा, तेन किम उक्तम, किम मतलब क्या, उक्तम मतलब कहा, उन्होंने क्या कहा। आचार्य कहते हैं, देखें अब आचार्य वर्ग का कथन है, आचार्य कह रहे हैं, मैक्स मूलर उक्तवान यत्, मैक्स मूलर ने कहा कि संस्कृतस्य संस्कृतम विश्वस्य महत्तमा भाषा अस्ति। संस्कृतम, संस्कृत जो है, विश्वस्य विश्व की महत्तमा, महत्तमा मतलब महत्वपूर्ण भी कह सकते हैं और श्रेष्ठ भी कह सकते हैं यहाँ पर। तो क्या कहा, महत्तमा मतलब श्रेष्ठ है या फिर महत्तम भाषा है। और एक मुझे अच्छा शब्द इसका ध्यान नहीं आ रहा, महत्वपूर्ण, हाँ ये भी कह सकते हैं कि महत्वपूर्ण भाषा है। आगे ये मैक्स मूलर महोदय जो हैं उनका कथन है कि संस्कृत विश्व की महत्वतमा या फिर महान भाषा है, ये भी कह सकते हैं। एवमपि प्राध्यापकः वाप उक्तवान यत्, एक कोई वाप महोदय थे, इन्होंने क्या कहा इसी विषय में, संस्कृतमेव संपूर्ण विषय संपूर्ण विश्वस्य एका भाषा आसीत् कदा कदाचित इति। संस्कृतमेव संस्कृत ही, क्या कहा ध्यान से वाप महोदय ने, संस्कृत ही संपूर्ण विश्वस्य संपूर्ण विश्व की एका भाषा आसीत, एक भाषा थी, कश्चित कदाचित इति, कदाचित इस प्रकार से भी, अब पूरा इसका अर्थ देख लेते हैं तो कदाचित इस प्रकार से भी हो सकता है कि कभी संस्कृत भाषा जो है वो संपूर्ण संपूर्ण विश्व की एक भाषा थी, पूरे विश्व में केवल एक भाषा बोली जाती थी, वो कौन सी थी, संस्कृत थी, ये कहा।
करतार सिंह, करतार सिंह नाम का छात्र है, वो बोलता है, इतरेषामपि वैदेशिक विचारकाणाम अभिप्रायः अपि ज्ञातव्यः खलु। इतरेषाम, इस प्रकार अन्य वैदेशिक विचारकाणाम, वैदेशिक विचारकों के अभिप्रायः अपि, अपि अभिप्राय भी ज्ञातव्यः खलु जानने योग्य हैं। मतलब इस प्रकार और भी अन्य विदेशी जो विचारक हैं उनके भी अपन को जानना बहुत जरूरी है। तो आचार्य बोलते हैं सत्यम, बिल्कुल सही कहा। जानंतु, जानंतु मतलब जानो। विद्वान मैकडोनल्ड उक्तवान यत्, जो विद्वान मैकडोनल्ड थे वो कहते हैं वयम यूरोप यूरोपीयाः अद्यावधि स्ववर्णमाला वर्णमालाम अपि पूर्णीकर्तुं न समर्थाः, परं भारतीयानां भाषा तथा भाषा विज्ञानं च पूर्ण केवलं पूर्णम् अपि अपितु वैज्ञानिकमस्ति। क्या कहते हैं? वयम यूरोपीयाः अद्यावधि, वयम मतलब हम सब, विद्वान कौन से हैं? मैकडोनल्ड महोदय जो हैं वो कह रहे हैं, मैकडोनल्ड महोदय का ये कथन है कि हम यूरोपीय आज के समय में भी अपनी वर्णमाला को पूरा करने के लिए समर्थ नहीं हैं। अद्यावधि आज की अवधि में भी स्ववर्णमालाम अपनी वर्णमाला को अपि भी पूर्णीकर्तुम पूरा करने में ना समर्थाः समर्थ नहीं है। परम भारतीय नाम, लेकिन परम मतलब लेकिन, भारतीय नाम भाषा, भारतीयों की भाषा तथा भाषा विज्ञानम भाषा विज्ञान न केवलम पूर्णम न केवल पूर्ण है अपितु वैज्ञानिकम अस्ति, वैज्ञानिक भी है। उनकी भाषा जो है भारतीयों की पूर्ण नहीं, पूर्ण के साथ साथ वैज्ञानिक भी है। अन्यच्च विलियम जॉन्स महोदयः उक्तवान्, अन्यच्च अन्य और च, अन्य मतलब और, च मतलब अन्य मतलब अन्य और च मतलब और, जो और अन्य हैं उनके बारे में देखते हैं तो विलियम जॉन्स महोदया उक्तवान, जो विलियम जॉन्स महोदय थे वो कहते हैं, क्या कहते हैं विलियम जॉन्स महोदय? संस्कृतस्य रचना आश्चर्यकारिणी अस्ति। और ये सच में वैज्ञानिक भाषा है पूरी। आपने लघु सिद्धांत कौमुदी, मध्य सिद्धांत कौमुदी जो पाणिनि महोदय हैं इनके ग्रंथों के नाम सुने होंगे, बहुत ही विचित्र ग्रंथ हैं, कितना दिमाग लगाया होगा, एक एक सूत्र को वहाँ पर कैसे रखा होगा और वर्णमाला कैसे बनाई होगी, चौदह माह चौदह माहेश्वरी सूत्र कहाँ से आए होंगे, चौदह माहेश्वरी सूत्र, ये सारी बातें विचारणीय हैं। जब अपन को ये सोच के लगता है कि बिल्कुल वैज्ञानिक की भाषा है और एक एक सूत्र से एक एक कार्य बराबर होता है, जैसे मैथ सॉल्व करते हैं ना अपन, उसी प्रकार से संस्कृत की भी जो गणित है वो मजबूत है बिल्कुल। देखते हैं, संस्कृतस्य रचना आश्चर्यकारिणी अस्ति, आश्चर्यकारी है संस्कृत की रचना। इयं ग्रीक भाषायाः अपेक्षया अधिक पूर्णा, यह ग्रीस भाषा की अपेक्षा अधिक पूर्ण है। लैटिन भाषायाः अपेक्षया अधिक समृद्धा, लैटिन भाषा की अपेक्षा अधिक समृद्ध है। तथा च उभयोः तुलना तुलनायाम अति परिष्कृताः, और दोनों की तुलना में, उभय मतलब होता है दोनों, दोनों की तुलना में, तुलनाया तुलनायाम तुलना में, अपि भी परिष्कृताः परिष्कृत है। क्या कहा? दोनों की तुलना में और परिष्कृत भी है, मतलब अच्छी है, सुंदर है, और इसकी जो भाषा शैली है वो भी बढ़िया है और शुद्ध है, ये कहा। अब जो एक छात्र था मनीष, वो बोलता है केनापि अन्येन पाश्चात्य विदुषाम अपि संस्कृत विषय किमपि उक्तवान। केनापि अन्येन, क्या कोई और अन्य भी हैं जिन्होंने, जिन विद्वानों ने संस्कृत के विषय में कुछ कहा है? किन्हीं पाश्चात्य विद्वानों ने, ये कह रहा है। आचार्य बोलते हैं आम वेबर महोदयम कथयत कथयितम यत् कथितम यत्, जो वेबर महोदय हैं वो कहते हैं संप्रति संपूर्ण संप्रति संपूर्णे विश्वे पाणिनिरेव वैयाकरणेषु पूर्णः सर्वमान्यश्चास्ति। क्या कहा? आम हाँ, वेबर महोदयन वे, वेबर महोदय के द्वारा कहा गया है संप्रति, संप्रति मतलब इस समय, संपूर्ण विश्वे समस्त संसार में, पाणिनिरेव पाणिनि ही, एव दो शब्द हैं, पाणिनि रेव पाणिनि एव ही पाणिनि ही व्याकरणेषु व्याकरण के पूर्णः पूर्ण सर्वमान्यश्चास्ति। एक तो पूर्ण आचार्य हैं और सर्वमान्य आचार्य हैं पाणिनि वर्तमान समय में या फिर संपूर्ण विश्व में। दर्शने व्याकरणे च प्रामाणिकतायाः उर्वरतायाञ्च भारतीयाः उच्चमस्थले प्रतिष्ठिताः। क्या कहा? दर्शने च प्रामाणिक, हाँ, दर्शन व्याकरणे, दर्शन और व्याकरण की प्रमाणिकता में, क्या कहा है? दर्शन और व्याकरण में प्रामाणिकता और उर्वरकता में, ये लिखा है ना, उर्वरतायांच, उर्वरता में भारतीयाः भारतीयों का उच्चम स्थले प्रतिष्ठिताः, उच्च स्थान पर प्रतिष्ठित हैं भारतीय, किस चीज में? दर्शन में और व्याकरण के क्षेत्र में। तथा च एच एस विल्सन महोदया कथयति, तथा मतलब तथा च मतलब और, एच एस विल्सन महोदय जो हैं वो कहते हैं, एच एस विल्सन महोदय क्या कहते हैं? तो एक श्लोक के माध्यम से देख लेते हैं श्लोक को।
ना जाने विद्यते किम तन्माधुर्यमत्र संस्कृते। सर्वदेव समुन्म समुन्मता समुन्मत्ता येन वैदेशिका वयम। अर्थ देख लेते हैं। ना जाने विद्यते किम, ना जाने क्या कैसा इस संस्कृत में है कि तन माधुर्य मत्र संस्कृते, कैसी इस संस्कृत में मधुरता विद्यमान है। सर्वदैव सदैव हमेशा क्या है, समुन्मत्ताह, समुन्मत्ताह मतलब उन्मत्त हो रहे हैं, पागल जैसे हो रहे हैं, पागल हो रहे हैं। येन वैदेशिका वयम, हम सभी वैदेशिक लोग। कैसा, इस संस्कृत में ना जाने कैसा माधुर्य विद्यमान है जिससे हम सभी विदेशी हमेशा ही पागल से हो रहे हैं, ये कहा। सर्वे छात्राः आचार्य वयम आनंदितः, हम सब आनंदित हैं। संस्कृतम प्रति विश्व प्रसिद्धानाम विदुषाणाम अमि अभिमतम श्रुत्वा, संस्कृत के प्रति विश्व प्रसिद्ध विद्वानों के विचारों को सुनकर हम लोग बहुत आनंदित हैं। संस्कृत के वैश्विक महत्व च ज्ञात्वा, और संस्कृत का वैश्विक महत्व जानकर, उच्चैः ही, और कहा भी गया है कि भारतीयैकता साधकम संस्कृतम विश्वबंधुत्व संपोषकम संस्कृतम, मतलब भारतीय एकता को बनाए रखने वाली संस्कृत है और विश्व बंधुत्व की पूरी तरह से जो पोषक है वो संस्कृत भाषा है। सर्वे मिलित्वा श्लोकस्य सस्वर गायनं कुर्वन्तु। भारतीय एकता साधकं संस्कृतम विश्वबंधुत्व संपोषकम संस्कृतम, इस प्रकार से गाना है आप सबको। यदि आप सब लोग स्कूल में इस वीडियो को देख रहे हैं, क्योंकि कई लोग ऐसे भी हैं जहां स्कूलों में भी इस प्रकार का ये जो मेरा वीडियो है ये चलता है, तो आप लोग भी इस प्रकार से इसका गायन करें। भारतीय एकता साधकम संस्कृतम विश्वबंधुत्व संपोषकम संस्कृतम, इस प्रकार से सब लोग, एक कोई छात्र इसको इस लय में पढ़े और अच्छे से, क्योंकि मैं आ, मतलब स्क्रीन पर पढ़ा रहा हूँ तो उतना ज़्यादा अच्छे से नहीं गा पा रहा, लेकिन आप लोग और अच्छे से इस प्रकार से गा के और बढ़िया सबको सुना सकते हैं। चलें, अब आज का अभ्यास कार्य भी अपन को थोड़ा सा करना है, इसमें प्रश्नोत्तर जो है इनको भी हल करना है। चलें थोड़ा सा जल्दी कर लेते हैं। एक पदेन उत्तरम लिखत, एक पद में उत्तर देना है। संस्कृत भाषा भारतीय भाषाभ्यः गंगा नदीमस्ति कहा उक्तवान, ये किसने कहा कि जो संस्कृत भाषा है वो भारत भारतीय भाषाओं की गंगा नदी है? ये कहा था महात्मा गांधी जी ने।
महात्मा गांधी। भारतस्य प्रथम प्रधानमंत्री कः? प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल जी नेहरू जी थे। वैयाकरणेषु पूर्णः सर्वमान्यश्च कः? वैयाकरणों के लिए संपूर्ण और सर्वमान्य क्या है, कौन है? तो वो है पाणिनि महोदय। अगला, भारतीय भारतीयैकतायाः साधनं किम? भारतीयों की एकता का साधन क्या है? तो जो संस्कृत भाषा है वो भारतीयों की एकता का साधन है। संस्कृतं कस्याः भाषायाः अपेक्षया अधिकं समृद्धः? संस्कृत भाषा जो है वो कस्याः भाषायाः, किस भाषा की अपेक्षा अधिक समृद्ध है? मैंने बताया था ग्रीक, लैटिन, ये बताए थे ना भाषाओं के नाम। तो लैटिन भाषा जो है ये इसका सही आंसर हो जाएगा, लैटिन भाषा की अपेक्षा अधिक समृद्ध है। अगला, एक वाक्येन उत्तरम लिखत, एक वाक्य में उत्तर लिखना है। संस्कृत भाषा कस्य पोषकम करोति, कस्य पोषणम करोति? संस्कृत भाषा किसका पोषण करती है? तो जो संस्कृत भाषा है वो विश्व बंधुत्व का पोषण करती है। संस्कृत भाषा विश्व बंधुत्वस्य पोषणम करोति। अगला, सर्वप्राचीना भाषा कः अस्ति? बताना है आप सभी को सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? संस्कृत भाषा। श्री माता संस्कृत विषये किम कथयति? तो श्री माता संस्कृत विषय में कहते हैं कि यत संस्कृत जो संस्कृत है वह राष्ट्रभाषा बनने योग्य है। सीधा सीधा कह देते हैं, उन्होंने क्या कहा था कि जो संस्कृत भाषा है वो राष्ट्रभाषा बनने योग्य है। मैक्स मूलर महोदय, मैक्स मूलर संस्कृत विषय किम उक्तवान? मैक्स मूलर महोदय जो है उन्होंने संस्कृत के विषय में क्या कहा? तो उन्होंने यही कहा था कि संस्कृत विश्व की महत्वपूर्ण भाषा है और श्रेष्ठ भाषा है। अस्माकं सर्वेषां जननी का, ये सबको इसका उत्तर बताना है। तो हम सभी की जननी कौन है? भारत माता। ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अब ये तीन उत्तर जो हैं हर पाठ में आते हैं, इन्हें बड़ा लिखना पड़ता है, थोड़ा लॉन्ग टाइप रहते हैं ये क्वेश्चन, और पेपर में भी बड़े ही आएंगे, लगभग तीन से चार लाइन में आपको लिखना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। संस्कृत विषये विवेकानंदेन किम कथितम? संस्कृत के विषय में विवेकानंद जी ने क्या कहा, क्या कहा था बताएं? तो संस्कृत के विषय में विवेकानंद जी ने कहा था कि शिक्षा के लिए संस्कृत आवश्यक और अनिवार्य होनी चाहिए। यही कहा था ना, देखा पुस्तक खोल के लिखा होगा वहाँ, संस्कृत विषये विवेकानंदः उक्तवान् यत् संस्कृतम अनिवार्य तथा शिक्षणीयम, ये कहा होगा। अगला, वेबर महोदयन संस्कृत विषय किम उक्तवान्? जो वेबर महोदय थे, वेबर महोदय ने संस्कृत के विषय में क्या कहा? तो जो वेबर महोदय हैं उन्होंने कहा था, आप लोग फिर से पुस्तक देखें वेबर महोदय का कथन, उन्होंने कहा था कि इस समय संसार जो कि सारे संसार में पाणिनि ही व्याकरण, जो पाणिनि व्याकरण है वह ही पूर्ण मान्य है और संपूर्ण है।
और जो भारतीयों का दर्शन और व्याकरण है वो प्रमाणिक है, ये कहा था बीबर महोदय ने। अब विल्सन महोदय महोदय जी का कथन आपको लिखना है तो विल्सन महोदय को देखें फटाफट, उनका कथन यहाँ पर नोट करके लिखें। तो विल्सन महोदय जी ने क्या कहा था? इनका कथन था कि इस संस्कृत में ना जाने कैसा माधुर्य है जिससे हम सब भारतीय हमेशा ही पागल से रहते हैं। एक जो श्लोक आया था ना, वो वाला श्लोक लिखना है यहाँ पर। चलें अब चलते हैं अपन अगला जो है उचित शब्देन रिक्त स्थानम पूर्तिम कुरुत। खाली स्थानों की पूर्ति करना है, उसमें पहले से आपको दो ऑप्शन दिए हुए हैं, आपने पाठ अच्छे से पढ़ा है तो आप उत्तर बता पाएंगे। भारतीय एकता संस्कृतम, जो भारतीयों की एकता है वो इसमें क्या आएगा, इसमें कोष्ठक में बीच में क्या आएगा, साधकम बाधकम, साधकम आएगा, साधकम मतलब भारतीयों की एकता में साधक है संस्कृत। वैदेशिक विद्वान अस्ति, वैदेशिक विद्वान कौन है, अरविंद है या मैक्समूलर है? तो मैक्समूलर हो जाएगा सही ऊपर वाला। संपोषक संपोषकम संस्कृतम, किसकी संपोषक है संस्कृत? विश्व बंधुत्व की संपोषक है। संस्कृत भाषा प्राचीन अर्वाचीन योर मध्ये अस्ति, क्या अस्ति? प्राचीन और नए और पुराने के बीच जो संस्कृत भाषा है वो किसके समान है? सेतु के समान है, केतु के समान नहीं है। अगला, संस्कृत साहित्यम मानव जातेः कृते अस्ति, मानव जाति के लिए संस्कृत भाषा क्या है बताना है, तो अमूल्य धन है, अमूल्य धनम अस्ति, इस प्रकार से। अब यहाँ सही जोड़ियाँ मिलाना है, थोड़ी सी आ, सही जोड़ी यहाँ पर सही प्रिंट नहीं है, आप लोग पुस्तक में देखें। संस्कृतम अवश्यमेव शिक्षणीयम, देखें अब यहाँ सभी के कथन हैं तो इन कथन को आपको मिलाना है अपने मन से। तो पहले का क्या हो जाएगा, पांचवा हो जाएगा, विवेकानंद जी का ये कथन है। दूसरा क्या हो जाएगा, संस्कृत में भारत राष्ट्रभाषा भवितव्या, संस्कृत ही राष्ट्रभाषा होनी चाहिए, किसने कहा था? संस्कृत में राष्ट्रभाषा भवितव्या, संस्कृत राष्ट्रभाषा होनी चाहिए, ये कहा था संपूर्णानंद जी ने। किसने कहा था? संपूर्णानंद जी पर टिक करेंगे अपन, संपूर्णानंद जी ने। संस्कृत संस्कृतम भारतीय भाषाभ्यः गंगा नदी, ये किसने कहा था? ये तो महात्मा गांधी जी ने कहा था, ये प्रश्न आया था। मातृभाषा सह संस्कृतम शिक्षणीयम, मातृभाषा के साथ संस्कृत को पढ़ाया जाना चाहिए, ये किसने कहा था? बताएं किसने कहा था ये? मातृभाषा के साथ संस्कृत भाषा को पढ़ाया जाना चाहिए।
शायद अपन ने कोई मिस्टेक की है क्या यहाँ? मुझे लग रहा है एक बार फिर से मिला लेते हैं। चलो थोड़ा सा मुझे लग रहा है जैसे कोई अपन ने मिस्टेक की हो। <clears throat> Sanskrit अवश्यमेव शिक्षणीयम, ये किसका है? जल्दी जल्दी मिला लेते हैं। ये इनका है स्वामी विवेकानंद जी का। संस्कृतमेव राष्ट्रभाषा भवितव्यम, ये किसका है? तो ये है संपूर्णानंद जी का। संस्कृत, संस्कृतम भारतीय भाषाभ्यः जननी, संस्कृत जो है भारतीय भाषाओं की जननी है, ये किनका कथन है? तो ये एक मिनट, संस्कृत, संस्कृतम भारतीय भाषाभ्यः गंगा नदी, ये वाला जो है गंगा नदी वाला, ये देखते हैं पहले गा का, गा का क्या होगा? ये महात्मा गांधी बिल्कुल ठीक चल रहे थे अपन, मैंने फिर से, हाँ यहाँ देखें घा नंबर का क्या है, मातृभाषया सह संस्कृतम शिक्षणीय, मातृभाषा के साथ संस्कृत की शिक्षा, ये हो जाएगा मोहम्मद अली छागला जी का। और ये लास्ट में जो मैक्स मूलर जी बचे हैं इनका, बिल्कुल सही चल रहे थे, मैंने फिर से किया। चलें देख लेते हैं फिर से। यहाँ शुद्ध और अशुद्ध बताना है, आपको बताना है, मैं नहीं बताऊंगा। ये एक आध बता देता हूँ, चलो मैं पढ़े बोलता हूँ लेकिन मैं फिर स्वयं बता देता हूँ। देखें ये दूसरा बताता हूँ, संस्कृतस्य व्याकरणम सर्वमान्यम न अस्ति, क्या कह दिया इन्होंने? संस्कृत की जो व्याकरण है वो सभी के लिए मान्य नहीं है। सही है या गलत है? ये तो बिल्कुल गलत है, ना आएगा ना यहाँ, ना ऐसा। अगला, संस्कृत माधुर्यम वैदेशिकैः अपि अनुभूतम, संस्कृत भाषा के माधुर्य को वैदेशिक भी अनुभव करते हैं, ये बिल्कुल आम, ये सही है। अब इन तीनों के आपको बताना है, आप लोग पढ़ें, इसका अर्थ देखें और फिर हाँ या ना में उत्तर दें। चलें अब यहाँ है मूल शब्द और विभक्तियों का। मूल शब्दा नाम जो कि विभक्ति और वचन बताना है। तो संस्कृतस्य, पहला शब्द संस्कृतस्य है, षष्ठी विभक्ति है, विचाराणाम में भी षष्ठी विभक्ति है और मूल शब्द संस्कृत हो जाएगा, विभक्ति कौन सी षष्ठी हो जाएगी, वचन एक वचन। विचाराणाम में विचार शब्द है, षष्ठी विभक्ति है, बहुवचन है। सर्वैः, सर्वैः में क्या हो जाएगा, सर्व शब्द है, तृतीया विभक्ति है, बहुवचन है। सर्वैः है ना, दो मात्राएं हैं। प्रचारे, प्रचार शब्द है यहाँ पर, और प्रचारे शब्द में सप्तमी हो जाएगी, रे है ना ऊपर एक मात्रा सिंगल रे, और यहाँ क्या हो जाएगा, एक वचन रे। राजनेत्रीणाम जो कि राजनेता इसका शब्द है, मूल शब्द राजनेता, षष्ठी विभक्ति बहुवचन है, ये हो जाएगा। आगे क्या करना है, क्रियापदानाम धातुलकारम पुरुष पुरुषम वचनम च लिखत। और हाँ, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ध्यान से करें। कई लोग क्या करते हैं कि पहले से उनका वाइट है, जो यहाँ बटन दिया हुआ है सब्सक्राइब का, वीडियो को बैक करेंगे आप तो ये जो सब्सक्राइब का बटन दिया रहेगा ये किसी का वाइट रहता है और फिर से दबा देते हैं तो रेड हो जाता है, तो अनसब्सक्राइब हो जाते हैं, फिर उन्हें वीडियो नहीं मिल पाते। तो आप लोग इसको फिर से दबाएं एक बार और, जिससे कि देख लें कि वो वाइट हो गया है, तो आप फिर सब्सक्राइब कर लेंगे और इस चैनल से जुड़ जाएंगे।
इस प्रकार से। चलिए देखते हैं, यहाँ क्रियापद लिखना है, धातु लिखना है, लकार बताना है, पुरुष बताना है और वचन बताना है, जो ये शब्द दिए हैं इनके। देख लेते हैं, पहले एक शब्द क्या दिया है, अवदत दिया है। अवदत शब्द में कौन सी धातु है? तो वद धातु है, वद धातु हो जाएगी, लंग लकार हो जाएगा, पुरुष कौन सा हो जाएगा, प्रथम पुरुष हो जाएगा और एक वचन हो जाएगा। कथयति में भी प्रथम प्रथम पुरुष का एक वचन है, पुरुष प्रथम एक वचन है, कथ धातु है और लकार कौन सा हो जाएगा, लट लकार हो जाएगा। जानंती में, जानंती में लट लकार ज्ञा धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष और बहुवचन होगा, जानती जानंती। देखें जो ज्ञा धातु है, ज्ञा धातु आत्मनेपद और परस्मय पद में चलती है, तो इस प्रकार से दोनों में अलग अलग बनेंगे। इसका बनता है जानाति जानीतः जानंती, इस प्रकार से। स्थास्यति, स्थास्यति का क्या होगा, स्था धातु रहेगी इसमें, स्था। और यदि मैं कोई मिस्टेक यदि गलती से बोल भी दूं, यदि आप लोगों को पता चले, या फिर वैसे तो मैं मिस्टेक बोलूँगा नहीं कुछ भी, तो आप लोग भी थोड़ा ध्यान दे के यहाँ पर देखें मैं क्या बोल रहा हूँ, क्योंकि इसमें कभी कोई अपनी मिस्टेक नहीं होगी, बिल्कुल इजी है, ये सबसे इजी संस्कृत है, आप लोगों को बता दूं मैं। जो ये संस्कृत यहाँ पर दी हुई है, इससे इजी संस्कृत आपको कभी कहीं पढ़ने नहीं मिलेगी। आप लोग यदि संस्कृत के स्टूडेंट होते तो आपको पता चलता कि कितनी और ज़्यादा हार्ड है संस्कृत, ये तो सबसे ईजी है, बिल्कुल ये मान के चलें कि ए बी सी डी है ये संस्कृत की। देखें स्था धातु इसमें हो जाएगी, यहाँ पर स्था धातु, स्थास्यति है तो लंग लकार होगा यहाँ, स्थास्यति, स्थास्यति लट लकार होगा, लट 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 लकार। और वचन कौन सा, पुरुष कौन सा, तो स्थास्यति में प्रथम पुरुष होगा और वचन जो रहेगा एक वचन रहेगा, स्थास्यति है ना। भविष्यंती, भविष्यंती अंति लिखा है, बहुवचन है, सीधा लिख देना है बहुवचन। पुरुष कौन सा है, तो पुरुष प्रथम पुरुष ही रहेगा, अंति रहे, अंति दिख गया इसलिए। और लकार कौन सा है, लट लकार है। भविष्यंती है, लट लट लकार कौन सा रहेगा, लट लकार रहेगा, लट वाला ये। और शब्द कौन सा है, तो धातु रहेगी भू, भू धातु रहेगी, भू का भाव हो जाता है। चलें अगला देख लेते हैं। यहाँ संधि विच्छेद करना है, संधि विच्छेद करके लिखना है। विद्यालय की दी हुई है दीर्घ संधि। अब कथनेपि की लिखना है, कथन या फिर कथने प्लस अपि हो जाएगा, पूर्व रूप संधि होगी कथने प्लस अपि। स्थास्यत्येव, स्थास्यति प्लस एव, यण स्वर संधि है यहाँ पर।
स्थास्यति एव। नैकः ना, जो कि नए, ने प्लस एकः होगा, ने प्लस एकः नैकः, या फिर नैके है, नैके, तो ने प्लस एके हो जाएगा, नैके। संधि कौन सी होगी? वृद्धि संधि। यद्यपि, यदि प्लस अपि, तो यहाँ ई का या हो जाएगा, यद्यपि, तो यण संधि हो जाएगी। प्राचीन और अर्वाचीन दो शब्द यहाँ पर दिए हुए हैं, तो प्राचीन प्लस अर्वाचीन, प्राचीन अर्वाचीन, तो कौन सी हो जाएगी? दीर्घ संधि हो जाएगी। आ और आ रहेंगे ना, प्राचीन का ना, यहाँ अर्वाचीन का आ, तो इसमें भी आ, इसमें भी आ, तो दीर्घ संधि हो जाएगी। हाँ, अगला यहाँ पर आपको अव्ययों से वाक्य निर्माण करने हैं, तो आप कोई से भी अव्यय से वाक्य निर्माण कर सकते हैं। यदि अहम तत्र गच्छामि तर्हि तत्र इदमिदं भविष्यति, ऐसा। बिना, तेन बिना न किंचित, या और भी कर, कुछ भी बना सकते हैं अपन। बिना से बनाना है, बिना मतलब होता है रहित। यत, यत मतलब होता है की, तो की से बनाना है, यत अहम तत्र गच्छामि, ऐसा। तो और आगे फिर और पूरा कंप्लीट वाक्य कर सकते हैं। चा से बनाना है, राम च लक्ष्मण च, ऐसा। तत्र गच्छति श्याम च राम च, इस प्रकार से। कृते, अहम संस्कृत भाषायाः कृते बहवः प्रयत्नं कृतवान्, ऐसा कुछ भी आप बना सकते हैं, अपने मन से बनाने हैं वाक्य। योग्यता विस्तार में देखना, योग्यता विस्तार भी आप लोग किया करें, कई लोग करते नहीं हैं। संस्कृत भाषा इति विषय माधृत्य निबंधम लिखत, एक निबंध लिखना है संस्कृत भाषा का। संस्कृत भाषा विषय अन्य के के विद्वांसः किम किम उक्तवान अन्विष्यत, खोजना है क्या क्या अन्य विद्वानों ने संस्कृत भाषा के बारे में कहा है और खोज कर लिखना है। तो आज का वीडियो यहीं पूरा करते हैं, लगभग 40 मिनट से ज़्यादा का वीडियो हो चुका होगा, जिससे आप लोग इसको पूरा देखने की कोशिश करें और कंप्लीट पार्ट हो जाएगा, क्योंकि अपन लगभग इतना टाइम दे सकते हैं, 30 से 40 मिनट एक वीडियो को अपन आराम से दे सकते हैं और पूरा वीडियो देख सकते हैं, जिससे कि एक पार्ट तो अपना कंप्लीट हो रहा है 40 मिनट में।